नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। बात करेंगे FEDERAL BANK की रिजल्ट आते ही इसमें 6% के आसपास का क्रैश आ गया था, उसके बाद बाइंग आ गई और स्टॉक जो है वो फ्लैट नहीं पॉजिटिव क्लोजिंग दिया है 3% के आसपास की। रिजल्ट में ऐसा कुछ खास था क्या कि स्टॉक अचानक से गिर जाता, हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम आपको एक चीज़ बताना चाहते हैं कि कंपनी ने, यानी कि इस बैंक ने आपको 35% का dividend दिया है जो कि 70 पैसे के आसपास बैठ रहा है। अगर आप करंट मार्केट प्राइस के हिसाब से कैलकुलेट करोगे क्लोज टू 1% के आसपास का आपको FEDERAL BANK ने dividend भी दिया है। हम रिजल्ट पे चलेंगे, उससे पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं कि FEDERAL BANK के रिजल्ट में कुछ गड़बड़ी आपको ऐसा देखने को नहीं मिलेगी। अगर आप ऑन पेपर रिजल्ट को जाकर अर्निंग पर शेयर पे कैलकुलेट करके देखना चाहोगे, एनपीएच के केसेस में अन्य बैंकों से कंपेयर करके देखोगे तो रिजल्ट में कुछ भी गड़बड़ नहीं था, लेकिन फिर भी स्टॉक 6% के आसपास अचानक से क्रैश कर जाता है। ये 5 मिनट की कैंडल्स हैं और अगले एक घंटे में जो होता है वो सच में बड़ा खतरनाक है। बड़ी गिरावट और फिर बड़ी खरीदारी, सब कुछ बड़े प्लेयर्स कितने आसानी से कर जाते हैं हम आप सब समझ नहीं पाते। मैं आपको एक और चीज़ समझाना चाहूँगा, इस बैंक का जो फ्यूचर में ट्रेड होता है, फ्यूचर मतलब FEDERAL BANK फ्यूचर्स, वहां पर लॉट साइज 10,000 की है और आप समझ सकते हो 83 रुपए से स्टॉक अगर 78 रुपए गिर जा रहा है तो लगभग छः, छः परसेंट से ज़्यादा की ही गिरावट है। और अगर हम रुपए के टर्म्स में देखें तो 3 और 2 5, पाँच साढ़े पाँच रुपए के टर्म्स में अगर हम देखें 10,000 की लॉट साइज है, चालीस पचास हज़ार रुपए तक भी लोगों ने गंवाए हैं आज अचानक से स्टॉप लॉसेस दे करके। आपका ब्रोकर भी आपकी पोजीशन काट देता है अगर आप इंट्राडे में मार्जिन पे रहते हो तो, जब अचानक से ऐसा कोई वोलेटाइल सेशन आता है। खैर यहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटीज मिल गई क्योंकि रिजल्ट में मुझे तो कुछ ऐसा खास बुरा लगा नहीं। चलिए हम रिजल्ट भी आपके साथ डिस्कस कर लेते हैं। तो ऐसी चीज़ों से आप बचने के लिए रूल्स पे ही ट्रेड कीजिए, हमेशा रूल्स पे अगर बाजार में सर्वाइव करना है तो स्टॉप लॉसेस को अपना दोस्त बनाना ही पड़ेगा। रिजल्ट हमारे सामने है, dividend मैंने आपको पहले ही बता दिया है। तो चलिए हम रिजल्ट में एक एक पॉइंट डिस्कस करेंगे। अगर आपके पास समय हो तभी आगे बढ़िए, बाकी आप वीडियो लाइक करके या डिसलाइक करके अभी यहाँ से जा सकते हो। चलिए एक एक चीज़ हम डिस्कस करेंगे। ध्यान दीजिएगा कि ये जो डेटा है आपके सामने ये है लाखों में, ठीक है। तो लाखों का, लाखों की हम बात करेंगे, छोटी मोटी बात हम लोग करते नहीं है, सीधे हम लाखों में चलेंगे। तो 3,515 करोड़ के आसपास की इनकम से, इनकम इनकी हुई इंटरेस्ट से, यानी कि ब्याज वाली इनकम हुई, जो कि सबसे बड़ी इनकम होती है। यहाँ से भी कम है, यहाँ से भी कम है, यानी कि यहाँ पर तो हम बैंक को नेगेटिव, अ, पॉइंट दे सकते हैं। जी हाँ, नेगेटिव दे सकते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इंटरेस्ट रेट जो है वो कम हुआ है, तो यहाँ पर हमको ये बात मतलब कंसीडर करनी पड़ेगी, ठीक। मतलब आप समझ रहे होंगे कि लगातार इंटरेस्ट रेट में गिरावट कर रही है आरबीआई, तो उसका डायरेक्ट असर जो है वो बैंकों के इंटरेस्ट इनकम पे देखने को मिलता है। अब अगर हम ओवरऑल टोटल इनकम पे चलते हैं, क्योंकि अन्य चीज़ें आप इग्नोर भी चाहो तो कर दो। टोटल इनकम हुई तीन हज़ार नौ सौ छान नौ सौ छियानवे करोड़ की, जो कि चार हज़ार दो सौ बाईस करोड़ से काफ़ी कम है, चार हज़ार आठ, चार हज़ार अट्ठासी करोड़ से भी काफ़ी कम है। ठीक, अब टोटल इनकम अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर भी बैंक ने हमको ऑन पेपर निराश किया है, और सबसे बड़ा कारण यही इंटरेस्ट इनकम वाला ही है कि वहाँ पर जब इतना बड़ा डेंट आया है तो वही हमको झलकेगा। ठीक, अब हम सबसे बड़ी चीज़ देखते हैं कि क्या इनकी जो इनकम है अगर कम हुई है ब्याज से, तो क्या इन्होंने ब्याज देने में भी कोताही की है, तो वहाँ पर हमको बहुत पॉजिटिविटी दिखाई देगी। यहाँ से अब जब आप आओगे 2221 करोड़ इन्होंने ब्याज में खर्च किया था और इस बार खर्च किया सिर्फ 2003 करोड़। ठीक है, तो 200 करोड़ सीधे सीधे बच गए, जो कि एक बहुत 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 पॉजिटिव साइन है। FEDERAL BANK के ऊपर लोगों का भरोसा है, लोग अपना पैसा रखते हैं, इनकी इंटरेस्ट रेट भी बहुत ज़्यादा हाई नहीं है, मतलब चीज़ें ये अंडर कंट्रोल रख पाए हैं, खर्चे इन्होंने कंट्रोल किए हैं, इंटरेस्ट एक्सपेंडेड मतलब ब्याज जो इनको देनी पड़ती है वहाँ पर इन्होंने दबा कर कटौती की है, और वही डायरेक्ट एडवांटेज मिला है आरबीआई वाला कि जब आप ब्याज पाओगे कम तो ब्याज आपको देनी भी कम है। टोटल खर्चे पे अगर हम आएंगे तो अंडर कंट्रोल है, यहाँ से खर्चा अंडर कंट्रोल, यहाँ से खर्चा अंडर कंट्रोल। इस बार खर्चा इन्होंने काफ़ी कम किया और सबसे बड़ा योगदान इसी को जाता है, क्योंकि कमाई कम हुई, खर्चा भी कम हुआ, तो यहाँ पर ओवरऑल सिचुएशन हम कह सकते हैं कि फ्लैट रही है, यानी कि कुछ खास चेंज आया नहीं। अब हम चलेंगे थोड़ा सा नीचे, डायरेक्ट हम चलते हैं कि प्रॉफिट कितना हुआ, सारी चीज़ें यहाँ से हमको अच्छे से समझ में आएंगी जब हम अर्निंग पर शेयर देखेंगे। ठीक है, कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट आप यहाँ से देख सकते हो पाँच हज़ार दो सौ, पाँच सौ इक्कीस करोड़, सॉरी पाँच सौ इक्कीस करोड़ का इनको प्रॉफिट हुआ, जो कि चार सौ अठारह करोड़ से भी ज़्यादा है, तीन सौ उनतीस करोड़ से ज़्यादा है। अब आप कहोगे भाई एक बात बताओ, इनकी इनकम जो है वो पिछले दोनों क्वार्टर से अगर कंपेयर करो, चाहे पिछले साल के इस क्वार्टर से चाहे जस्ट पिछले क्वार्टर से, तो वहाँ पर तो बड़ी कमी दिखाई दे रही है, लेकिन इनकी इनकम इतनी भयानक तरीके से बढ़ कैसे गई उसको हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, कंपनी दो रुपये इकसठ पैसे कमाई है इस बार अर्निंग पर शेयर, मतलब एक शेयर के पीछे, और यही कमाई पिछले साल के इस क्वार्टर में थी एक रुपये पैंसठ पैसे, जस्ट पिछले क्वार्टर में थी दो रुपये दस पैसे। अगर हम ओवरऑल सिचुएशन को कंट्रोल करना चाहें एक बैंक के केस में, तो हम इस बेस पे क्या खरीदारी कर सकते हैं? जी हाँ, अगर हम इंडस्ट्री से कंपेयर करें, बैंक की नॉर्मल परफॉर्मेंस को देखें, एनपीएज वगैरह को देखकर हम बहुत सारी चीज़ें यहाँ से डिकोड कर सकते हैं। अगर आप यहाँ इसको इंटू फोर कर लो, मैं कह रहा हूँ कि अगर ये ऐसी कमाई पेश करते रह सकते हैं तो, तो लगभग दस रुपये की इनकी कमाई हुई और अस्सी रुपये पे स्टॉक चल रहा है। तो प्राइस टू अर्निंग रेशियो कितना हुआ आपको पता है। इतना सस्ता, मैंने सब कुछ सिखाया हुआ है, जाकर देख लीजिएगा वीडियो। इतना सस्ता बैंक और इतनी अच्छी क्वालिटी का, अच्छी क्वालिटी कैसे, देखिए ग्रॉस एनपीए और नेट एनपीए देख लीजिए। ठीक है, ये डेटा और ये डेटा कितना बेहतरीन अंडर कंट्रोल है। अगर हम परसेंटेज टर्म्स में देखें दिल खुश हो जाएगा। अगर हम अन्य इंडस्ट्री के स्टॉक्स से इनको कंपेयर करेंगे यहाँ पर ला करके, ये मत कहिएगा कि ये तो बढ़ गया है, आप कह रहे हो ये हो गया वो हो गया। यहाँ से यहाँ पर अन्य, मैं तो कहता हूँ एचडीएफसी बैंक से जाकर कंपेयर करो कि यहाँ पर बढ़ोतरी और घटोतरी किस तरीके से हुई है। ठीक है, ये चीज़ भी मुझे पसंद आई इस बैंक की कि एनपीएस भले बढ़े हों, और ऑफकोर्स ये बात है बढ़ने ही थे, लेकिन वो भी अगर हम कंपेयर करते हैं तो वहाँ पर भी हमको बिल्कुल फ्लैट टू पॉजिटिव चीज़ ही दिखाई देती है। और यही चीज़ डबल पॉजिटिव हो जाती है तब जब हम यहाँ पर आते हैं कि भैया हमको बताओ कि ये प्रॉफिट बढ़ कैसे गया जब सब कुछ आ, मतलब इनके कंट्रोल में नहीं था, कमाई भी कम हुई। तो उसको जानने के लिए हम थोड़ा सा ऊपर चलेंगे और प्रोविजनिंग पे ध्यान देंगे, ठीक है, क्योंकि बैंक का एक बड़ा खर्चा ये होता है। और अगर आपको मैं बताना चाहूँ तो 255 करोड़ की प्रोविजनिंग इनको करनी पड़ी सिर्फ। जब आप इसको कंपेयर करोगे जस्ट पिछले क्वार्टर से तो 440 करोड़ प्रोविजनिंग थी और पिछले साल के इस क्वार्टर में 580 करोड़ के आसपास की प्रोविजनिंग थी। यहाँ से लगभग प्रोविजनिंग आधी से भी कम हुई है और यहाँ से भी काफ़ी बड़ा मतलब इन्होंने कट लिया है प्रोविजनिंग में। अब ये सोचिए कि इतनी कम प्रोविजनिंग करके भी अगर इन्होंने एनपीएस को अन्य अपने पीएस के मुकाबले अंडर कंट्रोल रखा है तो ये बैंक का रिजल्ट मैं ऑन पेपर कह सकता हूँ बहुत पॉजिटिव है। क्या बैंक रियलिटी में इतना बेहतरीन परफॉर्म करके हमको रिटर्न दे सकता है? देखो मैं फिर से बोलूँगा कि ये बैंक मुझे पर्सनल लेवल पे पसंद है, इसलिए मैंने आपको पोर्टफोलियो में डालने के लिए भी बोला था। बाकी जो इनका बिजनेस मॉडल है वो एग्रेसिव मूड वाला है नहीं, तो हैं ये भले प्राइवेट बैंक लेकिन काम इनका मतलब वो तर्ज पे होता है सरकारी। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इनके यहाँ एफिशिएंसी नहीं है, बस ये ऑन मतलब ग्रोथ पे फोकस नहीं करता है ये बैंक। ज़्यादा फोकस इनका क्या है, जो रिस्क मैनेजमेंट होता है उस पे होता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ बैंक इस कैटेगरी के कारण, इस चीज़ के कारण बुरा हो जाता है, नहीं, आप कई सारे पैरामीटर्स पे बैंक को ले जाकर कैलकुलेट करते हो। अगर हम सब चीज़ देखना चाहें, सब चीज़ को जोड़ जाड़ के, तो इस वक्त बेस्ट पॉसिबल प्राइस अगर मैं कोई बैंक लेना चाहता हूं इस वक्त के सिनारियो में, अगर आप कहोगे कि मेरी कनपटी पे बंदूक सटा के भाई कोई बैंक खरीदो, तो मैं सबसे पहली चॉइस FEDERAL BANK को रखूंगा। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, आपका कुछ और हो सकता है। प्रेजेंट सिचुएशन में भी ये स्टॉक मेरे पोर्टफोलियो में लहरा रहा है और प्रॉफिट में ही है। मैंने कब लिया था आपको मैंने बताया भी था। आपको क्या करना है वो आप डिसीजन लोगे, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लोगे। आपके लिए डिस्क्लेमर ये है कि आपके द्वारा किया गया कोई भी इस स्टॉक पे ट्रांजैक्शन वो आपके ऊपर लॉस या प्रॉफिट लेकर आएगा आपके पोर्टफोलियो पे, ना मेरा उसमें कुछ आता है ना मेरे लिए कुछ जाता है। जो मुझे समझाना था, जो मुझे कहना था, मैंने कह दिया। मुझे इस बैंक का रिजल्ट पसंद आया है, बहुत ज़्यादा पसंद नहीं आ गया क्योंकि लगभग फ्लैट सी परफॉर्मेंस इन्होंने करके दी है, कुछ बिगड़ा नहीं है। अगर आप सारे नॉर्म्स को जाकर चेक करो तो आप देख लीजिए कि कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो भी इन्होंने इंप्रूव ही किया है थोड़ा सा, तो जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। ठीक, ओवरऑल सिचुएशन में बैंक मुझे पसंद है, आपको क्या लगता है जरा बताइएगा। ये जो ट्रैप बनाए जाते हैं, रिजल्ट आता है, देखो मैं बता देता हूँ, 12:45 के आसपास रिजल्ट आया था और जस्ट रिजल्ट आते ही स्टॉक में भयंकर क्रैश, भयंकर क्रैश, भयंकर क्रैश। अब सोचिए कि जिस कंपनी की, जिस स्टॉक का लॉट साइज 10,000 का हो, एक रुपए नीचे आएगा तो जो शॉर्ट करके बैठा है उसको 10,000 का क्या होगा, लॉस होगा। ठीक है, प्रॉफिट होगा भाई, शॉर्ट करके बैठा है। मैं लॉन्ग करने की बात कर रहा हूँ, जो खरीद के बैठा है, और बहुत से लोग खरीद के बैठे रहते हैं। अब दिक्कत हमारे लिए ये है कि जब हमारा, हमारे साइड कोई स्टॉक चलता है तो हम वहाँ तो तुरंत एग्जिट ले लेते हैं। एक रुपये ऊपर गया, दस हज़ार का प्रॉफिट आया, हम तुरंत एग्जिट कर जाएंगे। और एक रुपये नीचे चला गया, दस हज़ार का लॉस हो गया, तो हम कहेंगे क्या भैया ये वापस पाँच हज़ार पे आ जाए तब हम एग्जिट करेंगे, या फिर कॉस्ट तो दे ही दे, ये हम सोचने लगते हैं। और वही चीज़ आज बहुत लोगों को बहुत बुरी तरीके से ट्रैप की है। कोई वॉल्यूम नहीं था दिन में, आप देख सकते हो कोई वॉल्यूम नहीं था, और रिजल्ट आने के बाद भयंकर वॉल्यूम हुआ है। और यहाँ पर जो ट्रांजैक्शन हुए हैं वो बड़े खतरनाक लेवल के। स्टॉक की परफॉर्मेंस बेहतरीन आ सकती है छोटे बैंकों में। मुझे ये बैंक बहुत पसंद है। लॉन्ग टर्म के लिए मुझे नहीं पता कि ये मल्टी बैगर बनेगा या नहीं, लेकिन अगर मुझे बीस से पच्चीस परसेंट का सी ए जी आर आने वाले पाँच से आठ दस सालों में चाहिए किसी बैंकिंग स्टॉक से, तो मैं पहली प्रायोरिटी छोटे बैंकिंग में FEDERAL BANK को दूंगा, जहां पर सेफ्टी भी आपको आसानी से मिल रही है। बाकी स्टॉक मार्केट है, यहाँ अपना रिस्क इन्वॉल्व है, वो चीज़ आप खुद अपने लेवल से समझोगे। अभी हम आपसे अलविदा ले रहे हैं, अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा। हम मिलेंगे फिर से, तब तक के लिए नमस्कार।